Hello everyone, welcome back to my channel. आज की कहानी हमारी billi ka nyay. एक जंगल में एक बड़े पेड़ के डाली पर एक घोंसला था जिसमें कपिजल नाम का एक गौरैया रहता था। उसके ठीक ऊपर घोंसले में एक कबूतर रहता था जो उसका बहुत अच्छा मित्र था। वे रोज एक साथ सूरज के डूबने पर अपने अपने घर आते थे और बैठकर अनेकों तरह की बातें करते रहते थे। वे दोनों एक दूसरे के साथ बातें करते हुए खुशहाल जीवन व्यतीत कर रहे थे। तभी एक दिन कपिजल किसी दूसरे गौरैये के साथ अपने खाने के लिए एक ऐसी जगह पर चला गया जहाँ पर पके हुए धान के खेत लगे हुए थे। कपिजल के बहुत दिनों तक नहीं आने पर उसका मित्र बहुत दुखी हुआ और सोचने लगा कि कहीं मेरे मित्र को कोई कुछ कर तो नहीं दिया। अगर कुशल रहता तो जल्दी ही आ जाता और मेरे साथ ढेर सारी बातें करता। यह सोचते हुए कई दिन बीत गए, मगर कपिजल का कुछ पता नहीं चला। फिर एक दिन सूरज ढलने के बाद उस पेड़ के घोंसले में एक कबूतर आके रहने लगा। उसे देखकर कपिजल का मित्र भी कुछ नहीं बोला, क्योंकि कपिजल के आने की सारी उम्मीद टूट गई थी। तभी एक दिन अचानक धान खाने से फुर्सत पाकर कपिजल ने अपने घोंसले को याद किया और वह अपने घोंसले के पास वापस लौट आया। उस घोंसले में कबूतर को देखकर उसने गुस्सा होकर बोला कि अरे, यह तो मेरा घर है, तू जल्दी से बाहर निकल। कबूतर ने कहा कि यह तो मेरा घर है, मैं कहीं नहीं जाऊंगा, क्योंकि जंगल का नियम यही कहता है कि जो भी जिस घर में रहता है वह उसी का हो जाता है, इसीलिए तू यहाँ से निकल जा। यह कहते हुए दोनों में बहुत बहस हुई। उसके बाद कपिजल ने कहा, अगर तू यही जिद करता है तो चलो किसी समझदार के पास जाते हैं हम, और वहीं पर हमारा न्याय होगा। वह दोनों उस घोंसले की जिद में लड़ते झगड़ते हुए समझदार को ढूंढने की कोशिश करने लगे। उसी बीच एक जंगली बिल्ली उनकी लड़ाई सुनकर रास्ते में आ गई और पास के एक तालाब के किनारे जाकर हाथ में कुश लेकर और अपनी आंखें बंद कर कर मंत्र पढ़ने लगी। उसका मंत्र सुनकर कबूतर ने बोला कि कपिजल, यह धार्मिक तपस्वी तालाब के किनारे बैठा है, इसके पास जाकर हमें पूछना चाहिए। कपिजल ने कहा, ठीक है, पर यह स्वभाव से ही हमारा दुश्मन है, इसीलिए दूर रहकर हमें पूछना चाहिए। पास गए तो कहीं हमें खा ना ले। कुछ समय बाद दोनों दूर से खड़े होकर पूछने लगे, हे तपस्वी, हम दोनों के बीच झगड़ा हो गया है, इसीलिए धर्मशास्त्र के अनुसार उसका कोई हल निकालिए और फैसला करिए कि कौन सही है और कौन गलत है। अगर कोई झूठा है तो उसे आप खा लेना। उसके बाद उस बिल्ली ने कहा कि मेरे प्यारे पंछियों, मुझे ऐसा ना कहो। हिंसा धर्म को त्याग कर अहिंसा के मार्ग पर चल पड़ी हूँ। वेद ज्ञान का पाठ कर रही हूँ, इसीलिए मैं तुम लोगों को खाऊंगी नहीं। अतः तुम दोनों निश्चित होकर मेरे पास आओ और अपनी लड़ाई की सारी बातें मेरे कानों में बताओ। इतना कहकर उस नीच बिल्ली ने उन दोनों का विश्वास जीत लिया और जब दोनों बिल्ली के पास आए तो उसने एक को अपने गोदी में बैठाकर अपने पंजों से दबोच लिया और दूसरे को अपने नोकीले दांतों से काटकर मार दिया और उन्हें खाने लगी। एक दूसरे के बीच की लड़ाई में कभी भी तीसरे को लाना नहीं चाहिए, आपस में ही सुलझाना चाहिए, वरना उसका परिणाम ऐसा ही होता है। हेलो, आज की कहानी कैसी लगी? पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।